सब्सक्राइब करें shravan lecturer चैनल को और बेल आइकन दबाएं सबसे पहले वीडियो देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं अलंकार। क्या देखने वाले हैं? अलंकार। और हम इस वीडियो में देखेंगे अनुप्रास अलंकार और उसका उदाहरण और स्पष्टीकरण और परिभाषा, और छोटा सा परिभाषा देखेंगे अलंकार का, ठीक है। और हम आप लोगों को इतने टॉपिक्स अलंकार में पढ़ाने वाले हैं, ठीक है। आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे अनुप्रास अलंकार क्या होता है उदाहरण सहित और अलंकार की परिभाषा। आज के इस वीडियो में हम लोग अलंकार देखने वाले हैं और अनुप्रास अलंकार क्या होता है उदाहरण सहित। ये वीडियोज आप लोगों को जल्द ही मिलेंगे, लेकिन आप लोग पहले अनुप्रास अलंकार को पढ़िए, फिर हम लोग यमक को, श्लेष को, सभी को पढ़ेंगे। तो दोस्तों आइए हम लोग देखते हैं। पहला अलंकार, अलंकार क्या होता है पहले हमें ये पता होना चाहिए, फिर हम उसके पार्ट्स को देखें। काव्य की शोभा बढ़ाने वाले तथ्यों को अलंकार कहते हैं। ऐसा काव्य जो काव्य की शोभा बढ़ाता है, काव्य दिया हो उसकी शोभा बढ़ाता है, तो वो जो होता है अलंकार कहलाता है। जैसे दोस्तों जब आभूषण को पहना जाता है तो और शोभा बढ़ जाती है, तो उसी प्रकार से काव्य की शोभा बढ़ाने वाले तथ्यों को अलंकार कहते हैं। इसे एक आभूषण समझिए, ठीक है। तो दोस्तों ये हुआ आपका। अब ये दो प्रकार के होते हैं, शब्दालंकार, अर्थालंकार। लेकिन दोस्तों हम आप लोगों को केवल अलंकार बताएंगे इसमें और अनुप्रास अलंकार, ठीक है, क्योंकि आप लोगों के लिए ये सब बोर्ड एग्जाम में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अनुप्रास अलंकार क्या होता है, चलिए दिक्कत कोई नहीं है, आप लोग केवल देखिए बस। अनुप्रास अलंकार ऐसा अलंकार, देखिए अलंकार कई होते हैं लेकिन हम इसमें लगाए हैं ऐसा अलंकार, ठीक है, इसका अलग भिन्न है। तो ऐसा अलंकार जिसमें एक ही वर्ण की कई बार, या ऐसा अलंकार जिसमें एक ही वर्ण की बार बार आवृत्ति होने पर अनुप्रास अलंकार कहलाता है। अनुप्रास अलंकार क्या है कि ऐसा अलंकार जिसमें एक ही वर्ण की आवृत्ति कई बार हो, अनुप्रास अलंकार कहलाता है। या दूसरे टाइप से देखिए, ऐसा अलंकार जिसमें एक ही वर्ण की बार बार आवृत्ति होने पर अनुप्रास अलंकार कहलाता है, ठीक है। अब दोस्तों हम एक एग्जाम्पल के लिए समझते हैं, चलिए हम लोग यहाँ समझ लेते हैं, ठीक है। जैसे हमारा हर बार आ रहा है माँ, एक बार आया माँ, दो बार आया माँ, तो ये, ये शब्द की इस अक्षर की आवृत्ति कई बार हुई। छोटा आ आ गया कई बार, बड़ा आ, ना, टा, ऐसे कई सारे एक पंक्ति में कई बार आए, तो वहां पर अनुप्रास अलंकार होता है, ठीक है। अभी हम लोग उदाहरण भी समझेंगे, लेकिन पहले आप लोग अनुप्रास अलंकार की परिभाषा समझ लीजिए, फिर हम लोग देखते हैं। ऐसा अलंकार जिसमें एक ही वर्ण की बार बार आवृत्ति होने पर अनुप्रास अलंकार कहलाता है।
अब एग्जाम्पल है, नोट्स करते रहना, क्योंकि दोस्तों नोट्स जरूर बनाना, और हम आप लोगों को इतने सारे अलंकार को भी क्लियर कराएंगे और सभी का नोट बना लीजिए, ठीक है। एग्जाम्पल है तरन तनुजा तट तमाल तरवर बहुछाय, तरन तनुजा तट तमाल तरवर बहुछाय, तरुवर बहुछाय। अब दोस्तों हम इसे कैसे पहचाने ये हमारा अनुप्रास अलंकार है कि यमक अलंकार है कि श्लेष अलंकार है, लेकिन यहाँ जो आपका है अनुप्रास अलंकार है। पहचानने का ट्रिक तो आप लोग समझ गए होंगे, ऐसा अलंकार जिसमें एक ही वर्ण की बार बार आवृत्ति होती है। इसमें आप लोग देखिए, इस पंक्ति में देखिए किसी वर्ण की बार बार आवृत्ति हुई है। तो दोस्तों आप लोग ज़रूर देखें और इसे आप लोग नोट्स कर लीजिए और फिर देखें अच्छे तरह से। देखिए यहाँ ता तरनी, ता तनुजा, ता तट, ता तमाल, ता तरवर, यहाँ भी ता और बहुछाय। तो यहाँ जो है दोस्तों ता शब्द की कई बार आवृत्ति हुई है, तो इसीलिए यह हमारा अनुप्रास अलंकार है। अब दोस्तों हम इसे कैसे मतलब बताएं, इसे स्पष्टीकरण कैसे करें, हम स्पष्ट कैसे करें, तो दोस्तों आप लोग देखिए, केवल बस देखिए हमें क्या करना है, यहाँ लिख देना है इस पंक्ति, जो हमारा पंक्ति दिया हुआ है, इस पंक्ति में किसकी आवृत्ति कई बार हुई है, ता शब्द की। यहाँ आप लोग लिख दीजिए ता, ठीक है, ता। तो दोस्तों यहाँ देखिए इस पंक्ति में ता शब्द, ठीक है, ता शब्द की आवृत्ति, की आवृत्ति, ठीक है, आवृत्ति कई बार हुई है। भाई कितना बार हुआ है गिन के बताओ कमेंट बॉक्स में, कई बार हुआ है, ठीक है, या हुई है, कई बार हुई है। अब आप लोग यहाँ देखिए ता शब्द की आवृत्ति कई बार हुई है, तो अतः क्या लिखेंगे, अतः यह अनुप्रास अलंकार है। कौन सा अलंकार है, अनुप्रास अलंकार, अनुप्रास अलंकार है, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ हमारा अनुप्रास अलंकार हो गया। अब दोस्तों आप लोगों को अनुप्रास अलंकार समझ में आया हो तो कमेंट बॉक्स में बताएं, और इसका एक उदाहरण और कमेंट बॉक्स में आप लोग बता सकते हैं। और दोस्तों हम लोग जो हमारा यमक अलंकार है उसे हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे। तो दोस्तों अगर आप लोगों को अनुप्रास अलंकार समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और फिर आप लोग सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि अभी हमें बहुत सारा अलंकार पढ़ना है और आप लोगों का इसी में नंबर पूरा क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो इसे नोट्स ज़रूर कर लेना। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।